दोस्तों मैं अक्सर अपनी वीडियो में बताता रहता हूँ ना कि मेरे हज़ार Subscribers और चार हज़ार घंटे वॉच टाइम डेढ़ साल में पूरे हुए। तो दोस्तों आप लोग पूछते हैं यार डेढ़ साल में पूरे हुए और उसके बाद फिर monetize भी हो गया, ये कैसे पॉसिबल है? हज़ार सब्सक्राइबर या चार हज़ार घंटे वॉच टाइम तो एक साल में पूरे करने होते हैं, आपके डेढ़ साल में पूरे हुए, तो ये कैसे पॉसिबल है? हम तो यार डरते रहते हैं कि यार हमारा चैनल ही ना डिलीट हो जाए, ये ना हो कि साल से ऊपर टाइम हो जाए और हमारा channel monetize ही ना हो, ऐसा ही ना हो कि साल से ऊपर टाइम हो रहा हमारे सब्सक्राइबर या वॉच टाइम ही माइनस हो जाए। तो दोस्तों टेंशन ना लो, मैं आप सारा समझा देता हूँ आपको, बस आप ध्यान से ना इधर फोकस करके अगर समझ लेते हैं तो ये टेंशन ही खत्म हो जाएगी। तो ये दो चीज़ें पूरी करनी होती हैं, ठीक है, एक हज़ार Subscribers और दूसरे चार हज़ार घंटे वॉच टाइम। ये बारह महीनों में हमने पूरा करना होता है। मैं आपको मोबाइल पर भी समझा दूंगा, ठीक है। कितने महीनों में? बारह महीनों में। अगर बारह महीनों में नहीं पूरा होता तो क्या होता है, पीछे से हमारा वॉच टाइम माइनस होना शुरू हो जाता है। तो ये हज़ार सब्सक्राइबर बारह महीनों में नहीं पूरे करने होते, ये तो आप जब मर्जी कर लो, सिर्फ ये इसका है क्राइटेरिया, चार हज़ार घंटे को आपने बारह महीनों में करना होता है। इसका कॉन्सेप्ट समझ नहीं आता लोगों को। अगर बारह महीनों में नहीं हुए तो क्या होगा, सारा माइनस हो जाएगा, कितना माइनस होगा ये मैं समझाने से पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब ने ये इतना क्यों रख दिया वॉच टाइम। ऐसे भी तो यूट्यूब छोड़ देता, मैं भी ये सोचा करता था कि यार बस पहले दिन ही वीडियो डालो, व्यूज़ आए, पैसे कमाएं, ये बीच में क्यों एम इतना रख दिया और ये बीच में ये क्यों रख दिया कि बारह महीनों में ही करने हैं। बंदे के यार नहीं होते, दो साल भी लग जाते हैं, तीन साल भी लग जाते हैं, तो चलो बंदा अपना दाल रोटी तो चलाने के काबिल हो जाए, चलो जितनी भी देर में हो जाए। लेकिन नहीं दोस्तों, यूट्यूब ये चाहता है कि जो सीरियस लोग हैं, मेहनती लोग हैं, सिर्फ वही यूट्यूब पे आए, वही यूट्यूब के पार्टनर बने, वही पैसे कमाएं। वो ऐसे ही जो रेलू कट्टे होता है ना, बस थोड़ा सा डाला वीडियो और छोड़ दिया, उनको अपना वो पार्टनर नहीं बनाना चाहता। वो चाहता है जो सीरियस हो, कंसिस्टेंसी से डालें, ठीक है, रेगुलर रहें और इस दौरानिए के अंदर अपना टारगेट अचीव करें, उनको वो अपना पार्टनर बनाता है। और जो बारह महीनों में अचीव कर लेता है वो फिर ऊपर के ऊपर ही जाता है, उसके व्यूज़ बड़े अच्छे आते हैं और उसका ग्रो होता है। इसलिए ये क्राइटेरिया रखा है यूट्यूब ने। अब ये बारह महीने का हम क्राइटेरिया दोस्तों समझते हैं, बारह महीने का क्या सीन है। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप कोशिश कीजिएगा कि बारह महीने में ही कर लीजिएगा। अगर बारह महीने में कर लेते हैं तो एक तो आपका टाइम बच जाएगा, दूसरा ये है कि बारह महीने में वैसे हो जाएगा, इतना मुश्किल नहीं है, वो भी बता देता हूँ कैसे वॉच टाइम पूरा होगा। लेकिन यहाँ पर समझते हैं कि आपका वॉच टाइम बारह महीने का क्या मतलब है। दो तरह से आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे ये वाई टी स्टूडियो मैंने खोला हुआ है, कैसे खोलना है वाई टी स्टूडियो, ये एप्लीकेशन है, यहाँ पर कहीं होगा, ठीक है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये रहा, इसको ओपन करना है और ओपन करके आपने ये जो आपको दूसरा सेक्शन नज़र आ रहा है वॉच टाइम, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके आपने यहाँ पर दबाना है, ठीक है।
और ये लिखा हुआ है 365 डेज, यहाँ पर क्लिक करना है। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि हमारा लास्ट 365 डेज का वॉच टाइम आ जाएगा। अब ये देखें, ये लास्ट 365 डेज का वॉच टाइम आ गया 27 जुलाई से लेके 25 जुलाई से, अभी दो दिन का अपडेट नहीं हुआ, इससे पीछे पीछे तो अब से लेके यानी कि अब जो डेट है, जुलाई का महीना है अब, ठीक है, और 27 जुलाई है, अब से पीछे जो 12 महीने हैं, ठीक है, 12 महीने उसका काउंट करेगा, जो उससे महीने पहले गुजर गए वो आपका माइनस हो जाएगा। नहीं समझ आई, थोड़ा डिटेल से आप लोगों को समझा देता हूं, जैसे और सादा करके समझा देता हूं। जैसे 365 डेज हैं, ठीक है, 365 दिन में आपने वॉच टाइम पूरा करना है। अगर let's suppose मान लेते हैं कि आपके 365 दिन से ऊपर दिन हो जाते हैं, मतलब 370 दिन हो गए मान लो, कितने दिन ऊपर हुए, पैंसठ में 5 ऐड करें तो 370, 5 दिन ऊपर हो गए तो क्या होगा, तो वो अब समझते हैं। वो ये होगा कि जब आपने चैनल बनाया था, ठीक है, जब आपने 365 दिन पहले चैनल बनाया था, उसके शुरू वाले जो 5 दिन है, 1 2 3 4 5, ये 5 दिन में जो वॉच टाइम आया था वो सारा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ये जो ऊपर 5 दिन इसके गुजरे हैं, ठीक है, 365 से आगे 66 67 ऐसे, ठीक है, गुजरते गुजरते 370, ये वाले जो 5 दिन है इनका ऐड हो जाएगा। नहीं समझे, जितने दिन ऊपर होते जाएंगे वो वाला वॉच टाइम ऐड होता जाएगा और उतने दिन पीछे से कटता जाएगा आपका वॉच टाइम। इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि आप 12 महीने में कर लें तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि यहां पे फिर थोड़ा मसला हो जाता है। ये मसला होता है कि हम आगे आगे तो अपना वॉच टाइम बढ़ाते रहते हैं, ठीक है, लेकिन पीछे से माइनस भी होता जाता है। आगे से जितना बढ़ाते हैं उतना माइनस, थोड़ा बढ़ाते हैं और समटाइम ऐसा होता है आगे से थोड़ा बढ़ रहा होता है, पीछे से ज्यादा ज्यादा कोई वीडियो रैंक भी की होती है वो भी माइनस होता जाता है, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है करना। लेकिन यहाँ पे कुछ लोग ये समझते हैं कि यार अगर 1 साल से मुझे ज़्यादा हो गया है तो अब मैं क्या करूँ, मैं तो इस ट्रैप में फंस चुका हूँ, क्या मैं नया चैनल बना लूँ या फिर इसी पे काम करता रहूँ। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूँ, टेंशन वाली बात नहीं है, मेरा 1.5 साल में कैसे हुआ था मैंने वैसे पिछली वीडियो में बताया है, लेकिन थोड़ा सा इसमें बता देता हूँ, हो सकता है वो वीडियो, अ, किसी ने ना देखी हो। तो अगर आप इस वीडियो पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो इससे पहले वाली भी देख सकते हैं, 4000 घंटे वॉच टाइम मैंने कैसे पूरा किया, तो वो उसमें मैं थोड़ा सा बता देता हूँ मैंने क्या बताया है। वैसे वो डिटेल वाली वीडियो है, उसमें मैंने ये बताया है कि अगर आपका 1 साल से ज़्यादा टाइम हो जाता है तो टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि वॉच टाइम आपका एक ही वीडियो से पूरा होता है। अब आप लोग हैरान हो रहे होंगे यार एक वीडियो से पूरा होता है, बाकी क्या वीडियो ज़ाया हो जाती हैं? ज़ाया नहीं होती दोस्तों, 4000 घंटे वॉच टाइम थोड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा है। यानी कि ये कोई ऐसा नहीं कि 200 वॉच टाइम है थोड़ा थोड़ा कि एक वीडियो इससे थोड़ा सा हो जाएगा, इससे थोड़ा सा हो जाएगा, इससे थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा इस तरह थोड़ा थोड़ा डालता रहूँगा और एक दिन पूरा हो जाएगा। नहीं दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा वॉच टाइम है, इसको पूरा करने के लिए आपकी वीडियो का वायरल होना ज़रूरी है। तो आपने अपना फोकस रखना है वीडियो वायरल हो जाए, ठीक है, अच्छा कंटेंट बनाए। वीडियो वायरल कैसे होती है? वीडियो वायरल करने के लिए आपका थंबनेल अच्छा होना चाहिए, ठीक है, थंबनेल अच्छा होगा तो आपका सीटीआर अच्छा आएगा, जब सीटीआर अच्छा आएगा तो आपकी वीडियो वायरल होने के चांस होंगे। दूसरा, आपकी वीडियो अच्छी होनी चाहिए, यानी कि एंगेजमेंट हो, लोग शुरू से लेके एंड तक आपकी वीडियो देखें, ठीक है। और तीसरे नंबर पे आपका टॉपिक ट्रेंडिंग होना चाहिए। अगर ट्रेंडिंग है या आपकी कैटेगरी में जो यूट्यूबर है उसकी कोई वायरल वीडियो है, उस टॉपिक पे आप बनाते हैं तब भी वायरल होने के चांस होते हैं। तो ये तीन चीज़ों पे अगर आप अमल करते हैं तो क्या होता है कि आपकी कोई ना कोई वीडियो वायरल हो जाती है। जब एक भी वीडियो वायरल होती है तो मैंने बताया था सत्तर या अस्सी हज़ार आपके व्यूज़ अगर आ जाते हैं तो क्या होता है, सत्तर अस्सी हज़ार अगर व्यूज़ आ जाएं तो आपका चार हज़ार घंटे वॉच टाइम पूरा हो जाता है। तो आपका अगर पीछे से माइनस हो भी रहा है तो टेंशन नहीं लेनी, आपका अगले एक हफ्ते में पूरा हो जाएगा। मेरा क्या हुआ था, डेढ़ साल में नहीं पूरा हुआ था, लास्ट वाले एक हफ्ते में चार हज़ार घंटे वॉच टाइम पूरा हुआ था। जी हाँ दोस्तों, ये टेक ट्यूब वाले चैनल पे आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही हुआ था। तो इसलिए अगर आपका एक साल से ज़्यादा टाइम हो गया तब भी टेंशन ना लें, अगर होने वाला तब भी टेंशन ना लें। एक दो वीडियो वायरल होंगी तो आपका वॉच टाइम पूरा हो जाएगा। ये जो थोड़ा थोड़ा आप हिसाब लगा रहे हैं ऐसे नहीं पूरा होता, ये छोड़ दो, आप इन चीज़ों में ना पड़ो, वीडियो वायरल करने की तरफ जाओ। और आपके ज़हन में ये जो टेंशन थी कि पता नहीं monetize होगा नहीं होगा, सारा ही माइनस हो जाएगा या चैनल ही छोड़ना पड़ेगा, नया बनाना पड़ेगा, डिलीट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। बस यही है जो मैंने आप लोगों को समझा दिया है। बहुत ही सिंपल है कि जितने दिन ऊपर होते जाएंगे तीन सौ पैंसठ दिन से, बारह महीने में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं ना, जितने दिन ऊपर होते गए, अगर एक महीना ऊपर हुआ तो वो वाला ऐड हो जाएगा, पिछले वाले एक महीने का माइनस हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप जल्दी चैनल ग्रो करना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर एक वीडियो नजर आ रही होगी, इसको आप जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों अगर आप जल्दी चैनल ग्रो करने के लिए मुझसे कोर्स लेना चाहते हैं दो घंटे वाला, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे राब्ता करके कोर्स ले सकते हैं। दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।